सर्दियों में ये समस्या आम है कि mehndi भिगो दी है, लेकिन मौसम ख़राब हो गया है तो लगाएँ कैसे, या mehndi भिगोई नहीं और मौसम आज अच्छा है तो mehndi लगाएँ कैसे। इसी समस्या के समाधान के साथ मैं babita एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका Chhoti si rasoi में। ना सिर्फ आप mehndi लगाओगे बल्कि आपकी mehndi एक अच्छा कलर भी देगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। शुरू करते हैं आज की रेमेडी। इसके लिए हमें पके हुए चावल का पानी चाहिए, लगभग एक गिलास। इसको हमारे यहाँ मांड बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट जरूर कीजिएगा। चावल के पानी से फेशियल की रेमेडी भी मैंने शेयर की है, वो भी देख लीजिएगा। अभी दूसरा इंग्रेडिएंट हमें चाहिए आंवला। ये छोटे छोटे आंवले हैं, मैंने घर में ही सुखाए थे, तो ये मैंने भिगो कर रख दिए हैं रात भर के लिए। अगर आप ये रेमेडी बना रहे हैं तो कोशिश करें कि इसमें खड़ा आंवला ही ऐड करें। लगभग आधा कप आंवला आपको रात में भिगो कर रख देना है। और अगर आप आंवला पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो दो चम्मच आंवला पाउडर आप रात में पानी में भिगो कर रख दीजिए। मैंने लोहे की कढ़ाई में इसे भिगोया है और बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। ये लगभग आधा ग्लास आंवले का पानी है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी चावल का पानी, यानी कि जो हमने मांड लिया था, लगभग एक ग्लास हमें इसमें ऐड करना है। अगर आपके चावल नए हैं, यानी कि उसका थिक मांड निकलता है, थिक पानी आता है, तो वो और भी अच्छा है। अब मैं इसमें करी पत्ता ऐड कर रही हूँ, धुल के मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। और एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मेथी दाना और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जटामासी। आपके पास अगर जटामासी नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। मैंने बालों को कलर करने के लिए जटामासी लिया था तो वो मेरे पास रखा था, इसलिए मैंने इसमें ऐड कर लिया। मेथी दाना, करी पत्ता और आंवला आपको अपनी डाइट में भी ज़रूर शामिल करना चाहिए अगर आप चाहते हो कि आपके बाल हेल्दी बने रहें। Chhoti si rasoi से जो पहले से ही जुड़े हुए हैं उनको पता है कि मैं सिर्फ रेमेडी नहीं, उसका रिजल्ट आपके साथ शेयर करती हूँ।
अगर आप
चाहते हैं किसी रेमेडी को यूज़ करने से पहले आपको कोई उसका रिजल्ट बताए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं कि कोई रेमेडी मैं आपके लिए रिव्यू करूँ तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। मेथी हमारी गल गई है, अब गैस को कर दूंगी बंद और ठंडा करने के बाद मैं इसे छान लूँगी। हमें इसका सिर्फ जूस चाहिए जो हमने पकाया है, चावल का पानी, आंवला, मेथी दाना और करी पत्ते का। अगर आप चाहें तो इन पत्तों को पीस कर आप एक पैक की तरह अपने बालों पर लगा सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ इसको पीस लेना है और अपने बालों पर लगा लेना है, ठीक वैसे ही जैसे आप mehndi लगाते हैं, और फिर उसको आधे घंटे बाद वॉश कर देना है। आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ पर कितना अच्छा कलर आ गया है इससे। अभी अपनी इसी रेमेडी पर वापस लौट, आप इसको एक कंटेनर में भर के रख लीजिए।
हैं।
वन मंथ तक आप इसे स्टोर कर सकते हो फ्रिज में। और जब भी आप अपने बालों में mehndi लगाना चाहते हो तो एक कटोरी में उतना ही निकाल लीजिए जितने में आपको mehndi भिगोने के लिए बहुत हो, और उसको हल्का गुनगुना गर्म कर लीजिए।
और उसी में mehndi भिगो कर रख दीजिए। लेकिन अगर आप इंस्टेंट mehndi लगाना चाहते हो, भिगो कर रखना नहीं चाहते हो, तो जो हाथों में लगाने वाली कोन आती है mehndi की, उसको इसमें ऐड कर दीजिए और अपने बालों के लिए एक अच्छा पेस्ट बना लीजिए और बालों में लगा लीजिए।
आपके पास।
इतना भी टाइम नहीं है तो आप जो हाथों में लगाने वाली mehndi होती है उसकी कोन को भी डायरेक्ट अपने बालों में लगा सकते हैं। बहुत अच्छा कलर देती है। हम नॉर्मल mehndi लगाते हैं उससे भी अच्छा कलर देती है और लगाना भी बहुत ही आसान है। मैं तो यही तरीका अपना रही हूँ सर्दियों में। अगर आप भी ये तरीका अपना रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ज़रूर दबा देना।